नमस्कार, आप देख रहे हैं biztak की स्पेशल रिपोर्ट। मैं हूं रजत देवगन। फोकस फिर से Adani Group समूह के stocks पे ही है और हाल फिलहाल में एक गतिविधि ऐसी हुई है जिसने फिर से सवालिया निशान पैदा कर दिया और इस बार तो घेरे में आ गया है एक्सचेंज। जी हाँ, एनएसई। एनएसई ने अपने सेमी एनुअल रिव्यू में Adani Group समूह के stocks को अलग-अलग इंडेक्स में शामिल करने की बात कर दी है और इससे हड़कंप मचा हुआ है। इन्वेस्टर कम्युनिटी थोड़ी परेशान हो रही है। तो शुरू से आखिर तक ये वीडियो जरूर देखिएगा, इससे आपको पता चलेगा कि क्या बदलाव होने जा रहे हैं NSE Indices में और क्या एनएसई का ये फैसला ठीक है कि नहीं। तो सबसे पहले तो आपको खबर बता दें, 16 फरवरी को एनएसई की जो सब्सिडरी है इंडेक्स Maintenance Sub-Committee, जो कि डिसाइड करती है हर 6 महीने में, वो रिव्यू करती है इंडेक्स के stocks का और वो डिसाइड करती है कि कौन से इंडेक्स में कौन सा स्टॉक जाएगा। एक प्रॉपर क्राइटेरिया है, एक प्रॉपर मेथोलॉजी है, उसके आधार पर अलग-अलग इंडेक्स के stocks का चयन कर दिया जाता है। कुछ बाहर निकलते हैं और कुछ नए एंट्री हो जाती है। तो इस बार हुआ ये कि 16 फरवरी को जब ये सेमी एनुअल रिव्यू किया गया तो उसमें Adani Group शेयर्स पे एकदम से फोकस में आए और उसमें बहुत सारे ऐसे शेयर्स जिनको नए इंडेक्स का हिस्सा बनाने की बात कर दी गई। इनफैक्ट 5 Adani शेयर्स जो हैं वो 14 indices में, एनएसई के 14 indices में शामिल किए जाएंगे। Adani Total Gas, Adani Enterprise, Adani Wilmar, Adani Power और एसीसी नए इंडेक्स का हिस्सा बनेंगे। 31 मार्च से एनएसई के indices में ये बदलाव लागू हो जाएंगे। और यह बता दूं आपको फिर से कि 17 फरवरी को ये एनएसई की इंडेक्स Maintenance Sub-Committee, जो कि उनकी एनएसई सब्सिडरी है, उसने सेमी एनुअल रिव्यू की घोषणा की थी और ये इंप्लीमेंट जो होना है ये 31 मार्च से होना है। अब मामला क्यों तूल पकड़ रहा है? मामला इसलिए तूल पकड़ रहा है कि आपको पता ही है कि 24 जनवरी के बाद से जो पिटाई हुई है Adani Group समूह के stocks की, hindenburg की एक रिपोर्ट ने हिला कर रख दिया पूरे ग्रुप के stocks को। और अब अगर ये नए इंडेक्स का हिस्सा बनेंगे तो फिर क्या ये बात सही है? वोलेटिलिटी बहुत ज्यादा है, stocks कांप रहे हैं और आपने बात कर दी है कि 5 ऐसे शेयर्स हैं जो 14 indices में शामिल होने जा रहे हैं। अच्छा, अब बताता हूं कि क्या चेंजेस होने जा रहे हैं। जैसे कि Adani Wilmar, ये शामिल होगा Nifty Next 50 में और Nifty 100 इंडेक्स का भी हिस्सा बनेगा। इसके अलावा Adani Total Gas Nifty Shariah 25 index का हिस्सा बनेगा। ऊपर से Adani Power को एनएसई के 10 अलग-अलग indices में जगह मिल जाएगी 31 मार्च से। Adanienterprises, Adani Ports पहले ही Nifty 50 इंडेक्स का हिस्सा है, ऊपर से Nifty 100 इंडेक्स का भी हिस्सा है adanienterprises, लेकिन अब Nifty 100 लिक्विड 15 इंडेक्स का भी हिस्सा बनेगा adanienterprises। अच्छा, 31 मार्च से Nifty Next 50 में Adani Group शेयरों की संख्या 6 हो जाएगी और 31 मार्च से Nifty 100 में Adani Group शेयरों की संख्या 8 हो जाएगी। तो ये बदलाव हो रहे हैं। अब देखो, क्राइटेरिया तो होता है, प्रॉपर मेथोलॉजी होती है, क्राइटेरिया होता है कि भैया कौन सा शेयर किस आधार पर इंडेक्स में शामिल किया जा रहा है। ये प्रॉपर एनएसई का एक प्रोसीजर है। तो उसके आधार पर तो ठीक बैठ गया जो उन्होंने पिछले 6 महीने का ट्रैक रिकॉर्ड निकाल के देखा होगा, तो Adani Group के stocks में बंपर रिटर्न मिल रहे थे, सब कुछ ठीक ठाक चल रहा था, तो उसके आधार पर उन्होंने फैसला ले लिया कि भैया अलग-अलग इंडेक्स में अब Adani Group के stocks को शामिल कर दिया जाए। लेकिन पेच फंस गया 24 जनवरी के बाद से ही और हड़कंप मचा हुआ है। तो ये एनएसई का फैसला ठीक है कि नहीं, इसके ऊपर सवालिया निशान खड़े हो गए हैं। ऊपर से भारतीय म्यूचुअल फंड, फंड इंडस्ट्री जो कि पैसिव इन्वेस्टमेंट्स करती हैं, पैसिव फंड्स वो होते हैं कि सपोज करो कि इंडेक्स में, अ, अगर कोई स्टॉक है, उसके अलग-अलग वेटेजेस हैं stocks की, तो उस वेटेज के आधार पर वो पोर्टफोलियो एलोकेट कर देते हैं। तो ऐसे ही भारतीय म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री का 16% हिस्सा इंडेक्स फंड्स और ईटीएफ से बना हुआ है। कुल मिलाकर करीब 41 लाख करोड़ रुपए इंडेक्स फंड में निवेशित हैं। ये फंड्स एनएसई और बीएसई के अलग-अलग इंडेक्स में शेयरों की वेटेज के आधार पर निवेश करते हैं। और अब अगर आप इस इंडेक्स में ही बदलाव कर दोगे, मेन इंडेक्सेस में जो आप इंडाइसेस हैं जो आपके एनएसई के, उसमें बदलाव कर दोगे तो ऑब्वियसली फिर पैसा जो है म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री का Adani Group समूह के stocks में जाना शुरू हो जाएगा। तो इसके ऊपर अब सवालिया निशान खड़ा हो गया है। अच्छा, मैं फिर से बता दूं, किसी भी शेयर को एनएसई में इंडेक्स में शामिल करने के लिए एक प्रॉपर ऑब्जेक्टिव क्राइटेरिया होता है। हर छह महीने में इंडेक्स का रिव्यू किया जाता है, समीक्षा होती है। 31 जनवरी को हुई इस समीक्षा के आधार पर Adani Group के शेयरों को नए इंडेक्स में शामिल करने का फैसला हुआ, जो कि वो जो एनएसई की सब्सिडरी है उसने 16 फरवरी को अनाउंस कर दिया था कि अलग-अलग indices में Adani Group के शेयर्स को शामिल कर दिया जाएगा। लेकिन अब ये मामला तूल इसलिए पकड़ रहा है क्योंकि पहले hindenburg की रिपोर्ट आई 24 जनवरी को और उसके बाद से शेयर्स क्रैक होना शुरू हो गए। एमएससीआई जो कि ग्लोबल इंडेक्स, उसने बोल दिया कि हम तो अपनी वेटेज, फ्री फ्लोट वेटेज जो है Adani Group के चुनिंदा शेयर्स पे उसको घटाएंगे। और Adani Group के शेयर्स की जो जो पिटाई हुई है 2023 में, वन वे ट्रैक पे टूटते चले जा रहे हैं। आप ये देखिए आपके स्क्रीन पे Adani Total Gas 2023 का ये आंकड़ा है जो दो महीने निकले हैं अभी, अस्सी परसेंट साफ हो गया हायर लेवल से। अदानी ग्रीन छिहत्तर परसेंट साफ हो चुका है। adanitransmission लगभग चौहत्तर परसेंट टूट चुका है। adanienterprises लगभग 69 परसेंट का डेंट पड़ा है 2023 में अब तक। Adani Power में 53.4 परसेंट के आसपास की गिरावट। Adani Wilmar 44 परसेंट वेल्थ रोड हो चुकी है। अ, अदानी पोर्ट्स में लगभग 32 परसेंट, अ, करेक्शन आ चुकी है। अंबुजा और एसीसी सैंतीस परसेंट, इकतीस परसेंट के आसपास टूट चुके हैं। तो इतनी भयंकर वोलेटिलिटी, इतनी भयंकर बिकवाली। अच्छा, ये तो फिर निवेशकों की जो हो रही है वो तो हो ही रही है, ऊपर से जो फोर्ब्स लिस्ट है, जो अमीरों की सूची हम ट्रैक कर रहे हैं, याद है गौतम Adani दूसरे तीसरे पायदान पे थे, लेकिन अब वो उनकी जो रैंकिंग है वो 38 है फोर्ब्स लिस्ट में, thirty eight, thirty eighth rank पे वो पहुंच चुके हैं। जो उनकी अब नेटवर्थ है दैट इज 33.4 बिलियन यूएस डॉलर्स। और अगर सितंबर 2022 में देखते तो ये नेटवर्थ लगभग 150 बिलियन यूएस डॉलर्स की थी। इतनी बड़ी वेल्थ इरोड हुई है। और एनएसई का अब आपको क्या लगता है कि ये फैसला ठीक है? अ, अपने कमेंट्स ज़रूर दी-, दीजिएगा इस, इस वीडियो पे। लेकिन हाँ, फाइनेंशियल एक्सपर्ट्स को ये फैसला ठीक नहीं लग रहा है और उन्होंने बोला because this is an exceptional situation और ये बहुत ज़्यादा बिकवाली हो गई है, stocks अभी स्टेबल है नहीं, तो प्लीज़ एनएसई और सेबी ये जो फैसला है, जो इंडेक्स रिव्यू का फैसला है, इसको थोड़ा रिव्यू करें, वो शेयरधारकों के हित में होगा। बिजनेस जगत के तमाम अपडेट्स के लिए आप जुड़े हैं biztak के साथ, और वीडियो आपको पसंद आए तो इसको लाइक करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। नमस्कार।